नमस्कार, कैसे हैं आप? अयोध्या, राम की नगरी अयोध्या। अयोध्या अब भारत में धार्मिक केंद्र होगा, पर्यटन का सबसे बड़ा केंद्र होगा। दुनिया में सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट अयोध्या में बनाया जा रहा है, ऐसा दावा Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं। अयोध्या का पूरा कायाकल्प हो रहा है और उसकी लगातार निगरानी योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं। 2024 के चुनाव से पहले अयोध्या सज धज कर तैयार हो जाएगा, जहां भगवान राम कुछ वर्षों तक टेंट में थे, वहां भव्य दिव्य मंदिर तैयार हो रहा है। उसकी तस्वीरें लगातार आ रही है। तो क्या इसका पूरा क्रेडिट bjp ने ले लिया, मोदी और योगी ने ले लिया, या फिर राममंदिर आज जहां बन रहा है उसका क्रेडिट राजीव गांधी को मिलना चाहिए था? क्या congress ने रामराज के राजीव गांधी की कल्पना, जो गांधी मतलब महात्मा गांधी ने देखा था, उसे राजीव आगे बढ़ा रहे थे? क्या राजीव गांधी वो शख्सियत थे जिन्होंने राममंदिर के निर्माण की नींव रख दी? यदि राजीव ने वो फैसला ना लिया होता तो क्या इतना आसान था अयोध्या में राममंदिर का बन जाना? जिस congress ने अपनी छवि हिंदुत्व विरोधी, राम विरोधी बना ली। जी 2012 में सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दाखिल करके तब के गृह मंत्री पी चिदम्बरम की अगुवाई में भारत सरकार ने कहा था कि राम और रामायण सब काल्पनिक हैं। congress इस कदर सोनिया युग में हिंदुत्व विरोधी होने लगी कि सोनिया पुत्र rahul gandhi ने कह दिया कि लोग मंदिर लड़कियां छेड़ने जाते हैं।
लोग मंदिर में जाते हैं, मत्था टेकते हैं, देवी की पूजा करते हैं, वही लोग आपको बस में छेड़ते हैं। लोग मंदिर में जाते हैं, मत्था टेकते हैं, देवी की पूजा करते हैं, वही लोग आपको बस में छेड़ते हैं।
हिंदुत्व के खिलाफ लगातार rahul gandhi के बयान सुर्खियों में रहे। बाद में त्रिपुंड लगा करके rahul gandhi भले ही अपनी उस छवि को ठीक करने की कोशिश करते रहे, लेकिन congress की छवि हिंदुत्व विरोधी होती चली गई। इतनी हिंदुत्व विरोधी कि 2014 में हार के लिए ए के एंटनी कमेटी जो congress ने बनाई, भारत के पूर्व रक्षा मंत्री ए के एंटनी की अध्यक्षता में। उस एंटनी कमेटी ने रिपोर्ट जो सौंपी congress पार्टी को, उस अंतरिम रिपोर्ट में बताया गया कि congress हिंदुत्व विरोधी हो गई। congress की छवि देश में यह बन गई कि congress हिंदू विरोधी है। congress जब तक इस छवि को नहीं सुधारेगी, congress देश की जनता की नजरों से यूं ही गिरती चली जाएगी। ए के एंटनी कमेटी की रिपोर्ट का असर यह हुआ कि 2014 में congress ने उस रिपोर्ट पर अमल नहीं किया और 2019 आते आते congress की छवि और हिंदुत्व विरोधी हो गई और congress अपना आधार और खोती चली गई, bjp और मजबूत। 2019 के चुनाव के तुरंत बाद सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और उस फैसले के मुताबिक अयोध्या में दिव्य भव्य राममंदिर बनना था। फैसला तो सुप्रीम कोर्ट का था, लेकिन क्रेडिट पूरा मोदी और योगी ले गए। योगी इस पूरे मंदिर निर्माण की निगरानी करने लगे तो फिर याद आने लगा 1986 में राजीव गांधी सरकार के दौर का वो फैसला, वो खेल। 31 जनवरी 1986 का वो दिन, जिस दिन उमेश चंद्र नामक एक याचिकाकर्ता अयोध्या के सिविल कोर्ट पहुंचता है और उस सिविल कोर्ट में एक अर्जी दाखिल की जाती है और मांग की जाती है कि अयोध्या में जो राममंदिर है, अयोध्या में जो विवादित ढांचा है जिस पर ताला लगा हुआ है पिछले लगभग साढ़े तीन चार दशक से, उस ताले को खोल दिया जाए। सोचिए, जिस देश में एक एक याचिका दशकों लटका रहता है, उस देश में लोअर कोर्ट के सामने एक याचिका 31 जनवरी 1986 के शाम 4 बजे तक दाखिल होती है और अगले ही दिन 1 फरवरी 1986 को के एम पांडे, सिविल जज के एम पांडे की कोर्ट एक हिस्टोरिकल फैसला दे देता है। जरा इस टाइमिंग को समझिए। 31 जनवरी 1986 को उमेश चंद्र नामक एक याचिकाकर्ता याचिका दाखिल करता है कि इस मंदिर के ताला को खोल दिया जाए और अगले ही दिन उस याचिका पर कोर्ट फैसला सुना देता है। उमेश चंद्र की याचिका दोपहर बाद दाखिल होती है 31 जनवरी को और अगले दिन 4-5 बजे शाम में एक फैसला आ जाता है जब कोर्ट लगभग खाली हो चुका होता है। लेकिन शाम में अयोध्या की उस जिला अदालत के सामने में दिल्ली दूरदर्शन से ओबी वैन पहुंच जाती है। 1986 में दिल्ली में ही सिर्फ ओबी वैन, मतलब सीधा प्रसारण करने का जो ओबी वैन होता है वो लखनऊ तक में भी उपलब्ध नहीं था।
सिर्फ delhi में वो उपलब्ध था। तो delhi से एक दिन पहले ही ये सिविल कोर्ट में पहुंच जाता है। कल्पना कीजिए कि इसका मतलब है कि के एम पांडे को क्या फैसला देना था, भारत सरकार को पहले से पता था, क्योंकि एक दिन पहले मात्र, एक दिन पहले मात्र ये मामला अदालत में जाए, अदालत उस याचिका को स्वीकार भी कर ले, उसे सुन भी ले और उस पर फैसला भी दे दे, ये इंडियन Judiciary में लगभग असंभव सा है। ऐसा न भूतो न भविष्यति कभी हुआ नहीं। तो फिर ऐसा क्या था कि निचली अदालत में जज के एम पांडे साहब ने वो फैसला सुना दिया जिसका कई दशकों से भारत इंतजार कर रहा था। जज के एम पांडे का फैसला था कि अयोध्या में जो विवादित ढांचा है, उस ढांचे में जो ताला लगा हुआ है उसे खोल दिया जाए। दरअसल आजादी के समय में जब भारत आजाद हुआ, उस समय में वो जो बाबरी मस्जिद विवादित जो कई सौ सालों से था, उसमें कुछ लोगों ने रातों रात मूर्ति डाल दी थी और कहा था कि भय प्रगट कृपाला दीन दयाला, मतलब भगवान स्वयं मंदिर में प्रकट हो गए, ऐसी बात कही गई। तब के नेहरू, पंडित नेहरू जो भारत के प्रधानमंत्री थे, Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत साहब को एक निर्देश दिया और पंत साहब को निर्देश दिया कि उस मंदिर में जो मूर्ति रखी गई है वो अयोध्या के डीएम से कहा जाए कि वो मूर्ति बाहर कर दिया जाए। अयोध्या के तब के डीएम जो केरल से थे, उन्होंने मना कर दिया कि यदि मैं ऐसा करूंगा तो ऐसा करते ही अयोध्या में फसाद हो जाएगा। अभी अभी देश का विभाजन हुआ है, मुसलमानों के प्रति एक नफरत है और अयोध्या के तब के डीएम के इस जिद के कारण कहिए, उस मंदिर से, उस ढांचे से प्रभु राम की मूर्ति हटाने की हिम्मत Uttar Pradesh की सरकार या यूं कहे नेहरू की अगुवाई वाली तुष्टीकरण के नशे में चूर congress की सरकार नहीं कर पाई, क्योंकि भारत का विभाजन हिंदू मुस्लिम के आधार पर हुआ था, कत्लेआम जारी था, पाकिस्तान से खबरें आ रही थी कि हिंदुओं को इस कदर काटा जा रहा है, पाकिस्तान से लाहौर से आने वाली ट्रेनों में लाशें बिछी हुई होती थी शरणार्थियों की। ऐसे में यदि नेहरू ये फैसला कर लेते तो congress की कब्र खुद जाती। इसीलिए तब के डीएम साहब नायर साहब ने इस मामले में अपनी सरकार की बात नहीं मानी और मंदिर के अंदर मूर्ति स्थापित रही। फर्क ये हुआ कि वहां ताला लगा दिया गया। लगभग चार दशक तक वो ताला लगा रहा। उस दौरान बीच में नेहरू के बाद उनकी बेटी इंदिरा की सरकार बनी, इंदिरा के बाद राजीव की सरकार, बीच में जनता पार्टी की सरकार ढाई साल मोरारजी देसाई और चरण सिंह की रही, लेकिन कोई ये हिम्मत नहीं कर पाया जो राजीव गांधी ने किया। राजीव गांधी 404 सीट लेकर केंद्र में सरकार बनाए हुए थे, प्रचंड बहुमत की उनकी सरकार थी। दरअसल राजीव गांधी ने उस समय सुप्रीम कोर्ट के आदेश को बदल दिया था। शाहबानो केस में कहा जाता है कि तुष्टिकरण का यह फैसला तब के एमजी अकबर ने, जो पत्रकार एमजी अकबर थे, राजीव गांधी के करीबी हो गए थे, मुस्लिम वोट बैंक को साधने के लिए राजीव गांधी से सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला बदलवाने का मूड बनवाया था। और इसीलिए हिंदुओं को खुश करने के लिए राजीव गांधी ने ये ताला खुलवाने का फैसला किया। भले ये फैसला अदालत का हो, लेकिन अदालती फैसले अक्सर डेमोक्रेटिक सिस्टम में सरकार से प्रभावित होते हैं, यह अक्सर देखा जाता है। और ये तो बिल्कुल कल्पना से परे है कि 31 जनवरी 1986 को एक याचिकाकर्ता उमेश चंद्र याचिका दाखिल करे दोपहर बाद और अगले दिन अदालत फैसला सुना दे, दूरदर्शन तामझाम के साथ वहां से सीधा प्रसारण हो, देश को बताया जाए कि अयोध्या में मंदिर का ताला खुल गया, आम आदमी को पूजा की अनुमति दे दी गई। राजीव गांधी का यह फैसला हिस्टोरिकल था। यदि राजीव गांधी ने यह ताला ना खुलवाया होता तो वहां पर पूजा अर्चना आसपास में करना असंभव था। ताला खुला, पूजा शुरू हुई, लेकिन बाद में विवादों में घिर गया और फिर उसके बाद 6 जनवरी दिसंबर उन्नीस सौ बिरानवे को विवादित ढांचा को गिरा दिया गया। तब से भगवान राम टेंट में थे और अदालत के शिकंजे में कि वहां कोई मंदिर स्थापित नहीं हो सकता था। लगातार उसके बाद ये लड़ाई लड़ी जाती रही और ये पूरा मुद्दा bjp ने हाईजैक कर लिया। congress बैकफुट पे आ गई। कमाल की बात यह कि राजीव गांधी के बाद वो नरसिंह राव की ही सरकार थी जिस समय बाबरी विध्वंस हुआ। यदि बाबरी मस्जिद ढांचा नहीं गिरता तब भी ये फैसला जो अयोध्या के राममंदिर पर, अयोध्या पर सुप्रीम कोर्ट को आया का आया, वह आसान नहीं था। मतलब राजीव गांधी ने ताला खुलवाया, नरसिंह राव के दौर में वो ढांचा तोड़ दिया गया, और कहते हैं कि जब ढांचा टूट रहा था, भारत के प्रधानमंत्री को लगातार फोन किया जा रहा था, उस समय मोबाइल का दौर नहीं था, और बार-बार प्रधानमंत्री के निवास से फोन पे यही जवाब आ रहा था कि प्रधानमंत्री पूजा कर रहे हैं। नरसिम्हा राव लगातार तब तक पूजा करते रहे जब तक पूरा ढांचा गिर नहीं गया। वर्शिप एक्ट भले ही नरसिम्हा राव के दौर में आया, लेकिन राममंदिर बनने का रास्ता राजीव गांधी के बाद नरसिम्हा राव ने खोल दिया। फिर congress इससे विमुख होती गई। सोनिया गांधी के एक विदेशी महिला, एक क्रिश्चियन महिला की अगुवाई में जब congress आई तो congress हिंदुत्व विरोधी हो गई। इस congress ने उस अहम मुद्दे को, उस बुनियादी मुद्दे को अपने आप से, अपने पास से निकाल करके bjp के झोली में डाल दिया। और आज वही राम, वही राममंदिर bjp की ताकत है। भले ही आदेश सुप्रीम कोर्ट से आया है, लेकिन हर कोई यही मान रहा है कि यदि केंद्र में नरेंद्र दामोदर दास मोदी की सरकार नहीं होती, ये माहौल नहीं होता, तो कभी राममंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आता। राममंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का के फैसले के कारण ही वहां आज भव्य दिव्य राममंदिर बन रहा है। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में अयोध्या भारत का सबसे बड़ा सांस्कृतिक केंद्र होगा, क्योंकि राम भारत के सबसे बड़े आदर्श हैं। रामायण भारत का सबसे सम्मानित धर्म ग्रंथ है। रामायण से ज्यादा श्रद्धा इस धरती पर किसी और काव्य धर्म ग्रंथ की नहीं। उस रामायण और राम को congress ने ये बताया कि राम और रामायण काल्पनिक है। ये बात हलफनामा दाखिल करके भारत सरकार ने, सोनिया की अध्यक्षता वाली मनमोहनी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया। भले ये हलफनामा सरकार ने वापस ले लिया, लेकिन टैग लग गया कि congress, सोनिया की अगुवाई वाली congress हिंदू विरोधी है। कमाल की बात यह है कि जिस सोनिया के पति ने अयोध्या में राममंदिर का दरवाजा खुलवाया, जो राम राज का स्वप्न देख रहा था, उसी की पत्नी की अगुवाई में congress हिंदुत्व विरोधी हो गई। congress ने वो अपना मूल चीज अपने आप को गंवा दिया। congress वो चीजें जो जनता का मुद्दा था bjp को दे दिया। तो क्या जो श्रेय राममंदिर निर्माण का राजीव गांधी को मिलना चाहिए था वो किसी और ने पा लिया? क्या इतिहास की वो गलती जिसके लिए क्या congress को कभी इस बात के लिए दुख आता होगा? आज राम, रामायण और सनातन हिंदुत्व देश का सबसे बड़ा मुद्दा है, इसलिए क्योंकि congress ने तुष्टीकरण के रूप में इस देश को, इस देश की सांस्कृतिक ढांचे को, इस देश की सांस्कृतिक विरासत को चोटिल किया है।
राजीव गांधी और नरसिंह राव ना होते तो क्या अयोध्या में वो सब चीज़ें हो रहा होता जिसका श्रेय मोदी और योगी ले रहे हैं? इस देश के पास एक अहम सवाल है, लेकिन congress आज भी इस मुद्दे से अपने आप को विमुख कर रही है। तुष्टीकरण के वोट के कारण congress ये क्रेडिट लेने से भाग रही है कि आज यदि अयोध्या में राममंदिर बन रहा है, दिव्य भव्य राममंदिर बन रहा है, तो वो राजीव गांधी के कारण। congress राम, रामायण और हिंदुत्व से इतना दूर जा चुकी हुई है कि ये क्रेडिट लेने के बदले वो डिस्क्रेडिट हो रही है, जनता से भी डिस्क्रेडिट। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।